वाही गुर्जी का खालसा वाहि गुर्जी की फते ग्यानी जी एंट ग्यानी टुझर य। और वॉय। तो एंटायर संगक असी हर महिने संवाद प्रोग्राम देविच वकवखरे कोश्चन्स देनाल वकवखरे प्रश्ना देनाल क्या नीजीतों असी राई लेंदे हां समझ देहां के गुर्बानी दे मुताबक सानुकी समझाया गया है इंगलेंड दा एक राजा होया है जोर्च जोर्ज त्री उसनों वालटर ने कहा सी के मैननू ना सिर्फ कोई चीज नाल प्यार है मैं मेरे जीवन देवेच सिर्फ इक कोई चीज चान्दा हाँ, की चान्दा के दा ताकत, श्रेंथ, आई नीट बल चाहिदा है मैंनू, पावर, तो पावर, श्रेंथ दा साधे जीवन देवेच बहुत वड़ा रोल है, बहुत सानु जरूरत है, हर एक मनुख जड़ायो ताक बहुत जरूरी है, और कमजोर मनुख दुनिया देविच काम्याब नहीं हो सकता, वीग परसन कैनोट गेट अलोट अव सक्सेस, इन दिस लाइफ, वी नीट तो बी स्ट्रॉंग, वी हैब तो बी स्ट्रॉंग, स्ट्रेंथ इस मच नीड़ तो बल एक चाहिदा सी, ताकत एक चाहिदी सी, जो पहले राजया नूँ भी चाहिदी सी, और और राजये जेड़े सी ना, अग्गे किसे नूँ नहीं दिन देशान, पर गुरु गोबेन सिंग महराज, आप महा बली, बहुत ताकत वर, ताकत दा सुम्मा, पर नाल ही जेड़ी है, उनना ने ताकत अग्गे खालसे नूँ भी दिती है, फिए खालसा जेड़ा है, वो प्रगट होया है, इसले यसी कहन देहा, भी परगट दिहाड़ा, थाना जी, खालसा प्रगट होया है, तो खालसे दे विच जेड़ा है, प्रगटिया किद्दा है, कि ये दी जरूरत सी, किस तरीके दे जड़ा है इसनूँ खास रूप दे विच्षेडा है इसनू शमजन दी जरूरत है उस समय दे हलात कैसे सन ऐस तरीके दे कई सवाल जड़े ने सब्सक्राइब जवाब दे लेई सब्सक्राइब भुद्र वांद ते बड़े ही ग्यानी विद्वान और सूजवान दो ग्यानी सब्सक्राइब करते हैं सबतों पहला सवाल है मेरा ग्यानि गनीव जी दे लई के खालसा शबद दा अर्थ की है ते की इस दी वर्तों सब तो पहला शीर गुरु गुबिन सिंग महराज नहीं कीती सी या उस तो पहला विए शबद वर्तिया जानदा सी तो इस सबंदी जेड़ा है तुसी प्लीज चवाब तो ग्यानि गनीव ज अहां जी सब तु पहला सारी संगत ने वाइगरु जी का खालसा वाइगरु जी की खाते जी खालसा जटा आ ऐ पालसी दा शव दे दो अर्थ ने पहला अर्थ शुद पर यह दूसरा अर्थ प्रातन समें दे अंदर ज्ष लेंड दा कॉनेक्षन सिद्धा बाऊशादे नाल, कि देन ह Schadenera, Khin нигे लुन्दासी. उस लैंदे योते, जमीन दे खोएवी टेक्स जड़ा सि अपलाइ नी होंदा सी. That is also called deployment land. उस जमीन भी खालषा क्या जन्दासी. जेन्दा सिद्धाकोनेक्षन बाऊशा देनाले, इन इंशन ताइम, तो गुरु सेव सचे पाट्षा जिने सानु शुद बनाया, भी खाल ऐसी मान करके तेतान करके शुद बनना है, खाल साब बनना है, तो खाल सेदार थे प्यो शुद, नाली पाई साब ने किया भी कि इस शबद दी वरतो गुरु गोविन सिंग जी ने खाल से प्रेम पागत जिह जानी, जिनना ने रबदी प्रेमा पागती नु जानलया है, वाई गुरु दे प्यार दे विच रंगे गय हन, महराज कें देन ओ खाल से हन, खाल साब इन खाल साब दी खाल साबत यूस्ट इन दा भाणी ओ गुरु गोविन सिंग जी जी ने इन वो एक उची वस्थादा नाम है जित्से साथा मान शोदो जानदा है वैमा परमा तूं, बंदना तूं, ब्रयाईया तूं जित्से साथे मान दे विच खोट निकल जानदा है जिस तरह साथ गुरुने किया माया मो सब दुख है खोटा इह वापारा राम जिस तरह सोना वंदा उंदे विच खोट लिए जिए उतना तेस जिदा सोना है जिदा गोल्ड है कुण ठाली दे विच कुमदा है ज़त्दू ओ शोतव जानदा है बिल्कुल प्यार हो गया जिनन्हों अपा चोभी केरेट केदीगां, जा बारावनी केदीता जान्दा है ते ओ ठहराओदे विचे जान्दा है, ठहर जान्दा है उन दे अंधर पठकना उदू तक सी, जदू तक खोड़ सी जदू खोड़न नेकल की ठिका आगया इसे तरह साथे मान वेचे खोट, साथे जीवन दे वेचे खोट, इस करके ऐसी पठक दे हां तो पता नहीं कितना समा हो गया सानू पठक दे हां ते गुरू देना जोड़के खालसा बनना है, गुरू ने फिर खोट करना है साथे तन विच्छु खोट करना, मन विच्छु खोट करना, खोट करना, खोट करके ते सनु शुद बना देना, सनु खालसे बना देना, जिदन खालसे बनके, सो साथा मन ठहराओ दे विच आजाएगा, जीवन दे विच आजाएगा, साथे कर्मा दे विच प्योर्टी, बोल वेरे माजी बहुत वदिया सनु गनीव जी ने समझाया दसया वे खाल से देवेच असी शुद्ध होना है अगर सड़े थौट्स जेड़े ने ओंडे सोच क्लियर नहीं है सड़े कम सही नहीं है जैसी जेड़ायों प्योर होना है सड़े अंदर कई विकार भी चल देने सड़ के अंदर नाम भी चलता है रबनों याद कर देयां फिर असी कई माड़े काम भी कर देयां खोट भी मिलां देयां तो कई त्रिक्के दे नाल सानु खालस उन दी लोड़ है तो खालस शबद बारे असी समझाया है पर इक प्रेशन साड़े कोल नाल ही यह देनाल मिलदा जू बता हुए है तो एदे बारे जेड़ा है सानु तुसी गुरजिंदर सिंग जी तुसी प्लीस एदे बारे सानु थोड़ी जान करी दो भी खालसा साजना ते विसाखी दा मिला एदा आपस्टे सबंद की है ते दोनों अलग अलग किदा ने सब्सक्राइब सारी संगत सारे सुरूते जिन्हें इसारा प्रोग्राम देहरे ने उना सारे आनु वाहिगुरी का खालसा था जी खालसा परगट देहाड़ा ते विसाखी पे दो भखरे भखरे प्रोग्राम ने दोना दा वखरा मतलब है जे असी गाल विसाखी दी करिये क्योंके आज दे समय देवेच ज्यादा तार ज्यड़ा यही शब्द साठी कौम देवेच बरत दिता जानदा के विसाखी दा देड़ा आ रहे या विसाखी मना रहे विसाखी ते खालसा थे दोनों अलग कंसेप्ट ने सो पहला वसी जे विसाखी दी गाले करिये ते विसाखी जो देसी मेही नेने जिमें गूपाने दी अंदर भी बारा माह दा जीतर है विसाखी दूसरे मेही नेरी पहली तरी है विसाखी जो दोनों लोकाने वेचे खास करके जड़ा पंजाबदा जूथ होदा महावल सी जूथ होदा कल्चक सी लोग खेती बारी देनारसंबंदत लोग सान खेती बारी करने खास करके जड़े फसलत कान करें कान को उना ने बीचे नहीं दूने विसाखी देने आके पक जादे कात लेने कात के ना दे दाने अनाज आपने करा जाए तो जड़े लोग सान उना ने आपने एक विसाखी दा मिला अपने एक अठकार में जड़े विचे उन्जाय कीता जान दा सी मनोरंजन कीता जान दा सी कही तरह घेड़ा होंगी दुकाना लागे देना लोगाने एक अठे हो के विसाखी दे मेला मनोना शुरू कर दें सो यह जड़े मेले इस तरह लांगे देए गुरू नानग साह महाराज ने बड़ा लंबा समा पर चाहती तब बड़ी दूर दूर जाके संगतां काईर रुसों मत घुणा पाग ज्यादा जेड़ा किसाज नेड़े तेड़े ही रेया जना दूर पर चाहर कर नहीं जाए साम्दासामार गुरु अमरदासमार रागु existing मी जो जिर्कराय साथ और के हर्दवार टाकता इनने घंगादा शिनां । देगे पल जिशित का इनला के बवयर हात्सां करांव। इस हमता थे संकता हूं पहले तराजय में बर्स और टर्त aर पर लिए में गूर गुरू अम्रदास जीदे गुरू गुईदवाल आउने शुडू। बहुत सारी संगत आउने सिख एथी जोड़न लाग़ पिर सिख एथी रहके सिवावाई कर देता। एक सिख दा नाम है पाई पारू जुलका। एदे हास देवेचे उसनों पाई पारू परमहंस दे नाम जाने हाने लिएक वर्दास महर राजदी कोल उनान एक देन बीनलती की थी पर मारादी बड़ी दूर तो संगता आउन्टियां क्योंकि संगता ने जदो पैंग मिलना जाना आजाना जाना दर्शन करने किसे ने एक दिन रहना किसे ने दो दूरेना चले जाना वापस सिख गुरू को लता आउंदेने पर सिखादा आपस वे ते संभान देड़ाव जादा नहीं से पाही पारो जी के बोरना सिखा नाले मिलके ते गुरू सहर दे गुरू अमर्दाहजी दे के ते कियो ना को यह हो देया देन नियत करिए कि यह सारे सेख एते 71 हो साकन वटी गिनती द गुरू अमर्दाहजी दे अनाल मिलके जो फैंसला कीता गया से ओसी विसाख वाले देन उदा कारण एसी पी लोग आपने कमात अंदयां तो विले हो जांदेने दाने अनालकार विच आजांदा लोग पहले ही विसाखी दे मिले लोंते ने तक क्यो ना इस सारी संग्जी ग आपसे प्राहाने कोजी सिख्या लईया उनादा आपसे संबादा आपसे आल मेल बाने इनों मुखराख के फिर ओवे साखी दा मिला गुरू अमर्दाही समय ते गुएंदवालत विच शू किता गया एप रहंपरा फिर अगे चाल दी गई गई गुरू रांदास गुरू अनानपुर्दी तर्दी बनी तो इना सारे था वांदे उन्टी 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 रहे ताँ शिरी गुरू गोवेत सिंग महाराज दे समय ते जदो खालसा परकट करन्दा महाराज ने फैंसला कीता ता ओधो यसे करके इस देन दी जोन कीते गई इसे भी सांगता पैला एक सारे यह तो सोड़ा सो नड़े जड़ी जड़ी पर साखी है इसे करके वह दो बहुत वड़ा एकाठ हुए जरे वे चिशीरी गुरू गोवेत सिंग महाराज ने खालसा परकट करना थैंसली कह सागए एक मुकमलता देना है सिख श्रूप दे देता हर पक्ष दो मुकमल समझाया थैं विसाखी इना आपस हुए तो समाद मांगा भी जगों विसाखी यावें उसे देनी खालसा परगट देाड़ा हुएगा पर खालसा परगट देदा एक वठरा है तब साखी जड़ी उ लोग पहले में लेए उपदे वीचे मनों दे सान तो सादा सिख दा ठीक विल्कुल जी बहुत वदिया तुसी सनु समझाया थैंक यू वरी मच भई खालसा साजना दिवस जेड़ा है वो विसाखी दे जोड मेले दे उपर किता गया तो विसाखी दा जोड मेला समय अल्रेड़ी सी उस समय खालसा साज्या गया तो दोनों एक अलग अलग श्रीगुरु अमरदास महराज दे टाइम तो अल्रेडी चल रहा सिगा फिर ऐसी की जरूरत होई भई अच्छानक गुरु गोबिन सिंग महराज जोड मेला अंदा है ते स्पेशल हुकम नामें भी पेज़ देने के वाद तो वाद संक्ताइं कठिया होन ते खालसा साज द श्रीगु ने एक संपूरन इंसान तस्वीर तियार केती जिनो नाम दित्ता गया सेख़दा बाकी जड़े अठ गुरु सेवान सान गुरु अंगदेव सच्छे पाट्षा तो लेकरके गुरु ते पाद्र सेव सच्छे पाट्षा तक ओना सारयाने इस सेख़दी तस्वी सो इस तरीके नालए बाकी गुरु सेख़दी गुरु नुम पाट्षाने इस सेख़दी तस्वीर ते विच तरीके नालए बाकी गुरु सेख़दी टरु सेख़दी बादा च्छे फ्रेम ने उट्या जड़े आ 1973 अण सेख़दी जिनालए भी्कश एक शीशाओंदा ine पर उन्नों फाइनल तच देन दीवारी आगी, फिर साथकुरा ने खालसा साज के ते उस तस्वीर नो जड़ देता, ते उन्नों कह देता भी हुन ए जड़ा इनसाने सिंग बन चुका है, सिक तू सिंग तक दा सफर सी, दो सुन तारी सार लगे, सो एक लंबा प्रसेस लिए, इस तरह सिंगापर दी एक्जाम पर लिए एक जड़ू कोई बिल्डिंग शुरू कीती जानी, प्रजेक्ट शिरू हुन दा थे, उन्दी समापती नी बेट लिखी जानी भी हाई, पान साल दा प्रजेक्ट थे, इन्नों 6 साल लगनगे, 7 साल प्रजेक्ट बहुत वटा सी, सो उस प्रजेक्ट नों पूरे करन दे लई दास गुरू सहबान आए, दास सरीरां दे विच, उजड़ी जोत विच रिये, ते दसमें पाट्शा ने उस प्रजेक्ट नों पूरा कीता है, जिन्नों खालसा किया गया, सो गुरू गोबिन उन गुरू गोबिन सिंग्टी ने खालसा कहा जेता, सचयारा मीनिंग उंदे अंदर साचे, के वल साचे चूटनी है कोई कोटनी, ओ सचयारा खालसा बनगिया, सचयारा ही ते खालसे विच्च अपा फरकनी कैस तदी, सो फाइनल टाच दे एंदी वास्ते गुरू गोबिन नियम ने कुछी डिसिप्लन है, सानुकां के ठंगनी भी ती ओ तस्वीर सोनी लगेगी, लोग आके वेखर, एंदा उन दभी आपकर आंदे विच जाने आते, जिननी सोनी तस्वीर होएगी, उननी ज्यादा अट्रक्ट करेगी, साधियां अखान, ऐसे किसे ने कार्च एकदम देख देयां, गुरु सहिव ने इस सिख दी, सिंग दी खाल से दी तस्वीर बनाई भी एद दुनिया दे विच एदा दा किरदार, एदा दा सुरूप लोग आट्रक्ट करेगी, लोग वेखन भी एजड़ी तस्वीर साधी गई, इंदे विच की क्वालिटी है, इ वाकिया है, साधी जड़ी पहचाण एद दुनिया पर दे विच हुंदी, साधी शरूप करके, ँंदी साधी कमा दे करके, इंदी साधी किरदार दे करके उंदी है, ए गुरु सहीव सच्चे पाच शाजी ने गुरू नानक सहीव दे मिश्न नों अ कॉंप्लीट की ता, इन साथ किया गया भी प्रगटे उखाल सा प्रमात्रम की मौज भी ए राबदी मौज वेचे राबदे हुकम दे वेचे खाल सा प्रगट होया है थेंक यू वेरी माच जी बहुत वदिया तुस्टे सानों दस्यावे गुर्णानक साह महाराज ने जेडी पहला एक तस्वीर सोची सी पोली होली उसनों रांग पर दे पर दे दसम पाश्चाने जेडा है उसनों फाइनल टाच दे दिता समय दा महाल भी कुझ जैसा सी जन्ता भी बड़े डर्दी सी बड़े कुछ ऐसे सान वही राजे दा ही जो समय किसे दा राज सी थे वोदे ही दबादे विच अपां गुर्जिंदर सी तुसी सनुजराय दसो भी खालसा साजेया गया पर एदेले प्रोपर उससमें की खिता गया केस तरिके दे नाल जेडी सी ओसाजना किती घी केस तरिके नाल गुरु साबने जेडी सी उं मंग रखी सिरा दी टे की जडा सी गाव उस दिन दी कटना आपने बारे जड़ाय साननों जानकरी दो गुर्जिंदर सेंची। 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 पढ़े गे स्रावगुसूदवाले चौप ऐदा पाठ की था। अनात्साएव थे मुकमल बानी पूरी गेशी गेशी। पूरी थे पजबानी थे पाठ की था। गँपूजिंदर सेंची। गुर्मत ती रहने ही था। कि पाई आज तो तो आनू एक खंडे की पाउड लेया तो पहला एक जीवन दिता जा रहे हैं जनों सी गुर्मत दी रहनी आख देयां तो गुर्मत दी रहनी दा पाव हुंदा पी सेख दा सापकोची होनु गुरुदे अनुसार है गुरुदी सोजनु समर्पत सेखने होना जनो पुर्मत दी रहनी दसी गई हो दे तो बाद फिर पंजा सिखानु वारी वारी करके खंडे की पौड दिती गई है पांच जडे को पींग्नवास दे तेने पांच छट्टे अखाच मारे गए पांच छट्टे सर्देवरी च मारे गए तो पंजा दे कारके नाल इससे वारी वारी तुरा से इसे वी तरह कोई पर किसे तरह दा वितकरा पूंडा जेता है जाग्या प्रवारी जदों इना सारे नू त्यार बरत्यार कीता अमरत शाह खलेया और नाम जता सी पंजब्या प्रवारी जेना ने शक्या ओपांज ने फिर उदे तो वगे ये नहीं है उससे दिन जड़ा साड़ा इतिहास है उपेंदा के वी हजार सिखा रहे हैं क्योंकि वो समीटे इंटे वड़े परबंद करने बड़ी आउख सी पर फिर वे बाब जूद पांज सिखा तो बाद फिर बी ने सकेया शकेया फिर होली होली करके वी हजार जड़े सामफोना ने खंडे की पावल इको दिन केस गाड़ी तरह तो पहला जड़े आए ने तो पांज ने पंजानु जित्थे अमरशिक आया गया खंडे की बावन देती हो थे पांज ककार गुरू से अबने लाज आधिया लोड़ामी ने एक साधे जीवन दा आंग भीने ये ना दे नार एक होर इना पंजान दे विच्वों एक आदलग जीवन दे चलक भी पहीं दिया वह एक वखरा लंबा विश्या सो पांज कार देते गए पांज प्यारे साज देते तो गुरू से इस तरह केस दे वेचे जेड़ा बहुत सारा ग्यान तो इसे साधेनाल संजाए किता और देखो जी पांज हुने अपनों पाईसाब जीने दसे अभी हजारां दी गिनतीच अमरत चक्या है ते सोचो सारे सिंगानों उद्वी पांज बाणिया कंट होनगी है क्योंकि पांज बाणिया प पांज ही प्यारे गुरु गोबें सिंग महाराज ने साज के पांज बाणिया ने पांज प्यारें दे नाम दाव येक्ट बढ़ा डूंगा अर्थ है तो नाओ एक वारी जदो खालसा साज देखता पांज प्यारें दे चोन हो गई की उत्री खतम हो गया या उस तो बाद उना दा सिख हिस्ट्री दे वेच कोई कंट्रीबूशन भी है तो एबे बारे गु प्यारें दे नाम ने इनना दे अर्थ बड़े मांता रख देने और वी कैन से थीस आर फाइव क्वालिटीज एंड वी नीद टो खाय दें पाई दया से जड़ी दया है जड़ी कंपेशन है तो अल तरम दया का पूत संतो ठाब रखिया जनसोत जड़ा तरम है ओ दया दा पूतर है इस दा सन अव तरमा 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 ढिदेसिप्लैंस आजान चंग्य निएम आजान अभिश्यम्हा, उपने आप ही स्ट्रेंथ भी स्ट्रेंथ गढ़े है", ज़ी है को यहीं है, यहीं होन्य कि यहीं कि वेड़ों क्यांता है कि इड़ेया है," ते है श्ट्रोूंग मांटनेश", रहे जिएकिते स्ट्रेंथ, साहिब, ओ इनसान साहिब दा रूफ बन जानदा है, गुरू दा रूफ बन जानदा है, रहनी रहे, सोई सिख मेरा, ओ साहिब, मैं उसका चीरा so this is the connection between the names of five gloves पंज प्यारियां दे नामदे विच एका strong connection so these are the five qualities we need to acquire them into our life so that we may, we may the form of Guruji, we may be the form of Guruji ऐसी गुरू दा रूफ बन दा है, we have to be embodiment of Guru Gobind Singh Ji our Guru, our true Satguru, भी गुरू दा रूफ बनना, गुरू दा रूफ बनन वासते, फिर गुन चाहिए देने जिते गुन आगे, उथे ऐसी साहिवदार हो सकते हैं, उथे फिर बचन कई जानते हैं, रहनी रहे, सोई सिख मेरा, ओ साहिव मैं उसका जीरा जो ये पांज नाम दे अर्थ तो अने, और सांजे कीते ने, क्वालिटी सने, गुरू ने, होन अगला सी पांज प्यारियां दा की योग दा रहने जो जो ये पांज प्यारिय ने, एक ओम दे विच अगवाई कर देने अब वेख दे हैं भी जदू अमर संचार होंदा उथे पांज प्यारिय ने, नगर की इरतन दे अगे पांज प्यारे होंदे हां और जिए पांज प्यारे ने जिस तरह सलामी होंदी, निशान सहीव दी सलामी होंदी है, कोई सिख सहरा होनी है, उथे पांज प्यारे हाजर होंदी है तो पांज प्यारे फैंसला लेंदे हैं तो पांज प्यारे एक कह सकते हैं भी सिखी दे विच अथोर्टी है भी गुरु सहिव सचे पाथषाजी ने जिस तरह चमकार दी गड़ी दी एक्जेमपल लेने या भी जदू साथ गुरु नो किया गया भी तुसी गड़ी छटके चले जाओ, ओकेंदे भी नहीं मैं अगरे दिन शीदी पानी, ओथे फिर पांज प्यारे कठे हो इने, पांज गुरु नो ला सक देने, क्योंकि गुरु ने कह देता भी, गुरु ने कह देता भी तुसी मैं चेला माते तुसी मेरे गुरु, जदू उनना तु खंड़े बाटे भी ज़ए, गुरु संगत की ने, खाल सामान मुखी दू हेला, वाह वाह गुबिन सिंग, आपे गुरु जदू साथगुरु वीरासन दे विच दो हाथ उनना अड़े वे ने, उदू चेले दे रूप दे विच ने, उदू जड़े पांज ने, वो गुरु दे रूप दे विच ने, सो सिखी दे विच पांज प्यारे गुरु दा रूप ने, पांज प्यारे अगवाई कर देने पंज प्यारी फैंसला लेंदे ने और अपने वेक दिन आपी पंज प्यारी गुर्मता पांदे ने पंज प्यारीयां दी रिस्पेक्ट बरकरारे क्योंकि इना गुरू दा रूप समझेया जानदा है आत्मा गरंथ विच शरीर पंथ विच सो ए इना दा योगदान है इना दा कॉंट्री मिलिशन है जो आज तक तक हो दा आ रहे है बहुत वदिया जी तुस्से सानु जानकारे कंटिन्यू ओना दे नाम दे विच भी बड़ा डीप मीनिंग है ते आज दा को साड़े कोंदी अगवाई कर दे आ रहे ने और जो दो चमकोड दी गड़ी चड़नी सी पंजाब यारे ने हुकम किता गुरू गोबिन सिंग माराज नों तुसी चले जाओ गुरू गोबिन स सिंग नहीं बना सकते गुरू गोबिन सिंग जी अगर तुसी बाच गया तो बड़ा योगदान जेड़ा है और बड़ा इतिहास जेड़ा है पंज प्यारे नामा वी गोबिन सिंग माराज ने पाइदाया सिंग जी तो सेवा लई उन्हान पे जैसी जफर नामा पकड़ान लई वी तो ऐस तरीके दिनाल पंज प्यारे यां दा नाम दा जीवन तो सानू भी जेड़ी है बड़ी सिख्या लेन दी लोड है तो अगला जेड़ा कोश्चन है ओई है भी पंज प्यारे नहीं के रहनी रखी जीवन टंग रखेया और आम अज दा इक नॉर्मल कोश्चन है तो डूबी नीड टू फॉलो दोस तिंग्स इंट टूड़ी स्लाइप एज वेल ओदों सी कहने अभी चलो जरूरत सी कि सानू आज दी किसे तरह दे कोई रहत दी जरूरत है कि कोई ककार दी जरूरत है और खाल से नू अगर उस समय गुरू साहब ने जीवन टंग दिख सी तो उस समय दा कैसा सी तिक की आज ओदे विच कुछ सानू फिर बदल दी लोड है या उना चीजां दी जरूरत है तो ए आखरी कोश्चन इदेले में बिंती करांगा सादे गुरू जिंदर सिंग जी तूसी जड़ा सानू सवाल दा जरूर जवाब दवो के खाल से दा ज शिश की थी खंडे की पाउल लेडिड वस्देर गुरुबाणिंदा एक बजन इसात गुर कर जनमें गवन मताय को गुरू जेख दा जनम हो गिए होनो दी रेनी बैनी उदा जीवान टांग उस वारा गुरूरूमत दी रेनी वीच हाग गुज आगे तां गुरूमत दी र कि दे मुशली उना ने हर थांके जाके हर एक नों इनसानी अश्राइब सब्सक्रों पहला करने हुँड़ा इनसान इनसान बड़े तार पार्ट को जादा की टांग है तसी किस तरह अपनी अर्समा जे तरह अर्वाज नपने तेता है या को एक वखरी गल है जो मर्दी साथा पहरावा जो मर्दी इसी पाठकोड़ा करते हैं तो उदे कोई अठी रहा है जाए जिए जीवन जा चाहिए खालसी दा वे उफ लाइफ है वो एक इनसानी जीवना है जीवना मतलब गुरु साथ ने सानू जेदे वेचे का सेख करती है सेख मांग के नहीं खांदा सब तो बढ़िगा जेमें गुरु नाटिक साथ ने कैसे नाम जपना बाड़ शटना सेख करतकार के खांदा आते हथ हो देका पला मनाव है तो ओ अपने जो कमाया वोदे वीचो पर जिस गुरु साहिब ने जिस खालसी साजना की तो दे वेचे जदो वेख दे आता सेख संथ सपाई के आदा सेख संथ भी है बानी बढ़ दा उ सपाई हुए शेस्तर भी चोकले इंदा आप भी आपने आप दी रखिया भी करदा और किसे दूसरे दी इजद बचावी सा है के सिख सेवादार वी और सेवक भी है उपाट ने वी तो किसे दूसरे दी मदद करना वासते अगां उतावला भी हुए जिद्धे रूड होए लूड़ दे अमसार एक सेवक भी है जड़े वर्न वान देदार ने चारान बखरे वखरे जतें सी एक सेख दें गर्मत दी जीवन दीवेच देख देख देखे दे आते, सब पुछा गुरुस हैब ने जड़ा किरदार दीगालकिती है, करेक्टर दीगालकिती है, गुरुबाने वीच एक बचनम्दार के सच्चो और है सब को ऊपर साच आचार साच ते बहुत उत्तम है बड़ा महान है पर साच तो उत्तम साच दे उत्ते सरदया हुया अचार है जड़ा क्रेक्टर साच दे अदार्त बनेया साच नालों में उच्छा हो लिया तो सानु गुरु साच ने क्रेक्टर जड़ा सी बहुत उच्चा दे अब सिर्ख दे करवार उते एक मार कीता जा सागता है काजी नूर महा मद्दियां लिखतां जो नाने जांक जो दूबी केते सिखाने मारे आविया सिखाने बहादरीनाल मुकावले की तो सिखाने जड़े बड़े उत्म पहला केंदा बहादरी दे नालन लाड़ते दूश्मन सामने लोहा लेगे वह इना वेज की सूर मता ही आया है दूश्मन सामना कार दे ते वर डीगाले ए अपी जदो कि दूश्मन ना पाजजे डरके पाद जे जांचांकतार मतान शाटके पाज़ पिछे जा को दे वारनी करें दूश्मन ने का देड़नी जंगा जुद्णां देखिया जांदा पी लोग हरत रांदा तांक तरीका अपना लेगे देने पर सिखाने अपने अचार अपने क्रेक्टर नो इन उच्शा रखिया भी कि दूश्मन भी मा पैनती बचा इना दे ह करेक्टर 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 करना बड़ा अपने अपना आचार काइम करना बहुत उखा जदो असी गालब एक देया आम पेखार सेदा जदो असी खंडे की पौल लेने सानु गुर्मत दी रहनी दसी जानी बड़ी नॉर्माल बड़ी सिंपल जिंदगी है जेदे वेट असी बड़ा चंगा खाना खाल साकते हैं सानु कुई मनाई नी चंगा खाना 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 थे असी चंगा पहरावा पासागें सानु कुई मनाई नी पहरावे तो गुरु बानी देविच गुरु नानक सहब ने पाउनते खान पारे ता बड़ी पहलें गालकार देते सी पी जेत खाता है तान पीड़ी है मन में चले विकार तो इहुजा खाना शाट देना तैदा जो मर्दी पासागें पर उदेविचे जड़िया ने मोखने पी एक वो जैनु वेह के विकार पैदा हुदे हो ना एक वो जैनु पाके असी आप बैन उठन तो भी असमरात हो जाए ना चंगी तरह बैस सकें ना उठ सकें श्रीर के तोर दे आपने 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 अ लिए कट सांची आपने अटिय करना बेचा डेयााइं जबुरू की मात यह गरें कर बेस गूरू की मात जरी से उ लेहरी जिन्व मत इसकार कि सेक्ष्टी मात गुरू इन्व झम्रधी यह बड़ी उब उप्तन हुजांदी इसे करके इस के चृदार जो वेखिर गुरू सहब सब्सक्राइब अपने जीवन ने भिया जीवन न इनतर रख़ा, जाबे कहה है, बेपरण की रिथ मेहना करो इनकी परतीद जिथे गुरू सहीब कहीं देने कि खानल सा इरो सज्टन सूरा खाल सा मेरो साथकोर पूरा वोते गुरू सहीब योरी ती ओあの परूसानी रहना जिने जीवन दे करेक्टर दे वेच्ट नहीं सदोड़ाग्युत रोप करनी ज़िए। जड़ी साथी सोच है जड़ा साथा करम है यह नहीं वाना होते है इदे नाला सी समझो उताकर देना करिए जड़ा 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 है जड़ा जड़ा जीवन टूंव पार रहे है गलत काम पर देख से अगर कोई गलत कन रहे हैं गुरुदा गहना असी पाया होया है ते असी गलत काम नहीं करना है जह सब्सक्राइब नशा नहीं करना तो विच इस गुड़ कारदे विच कई लड़ायां कई प्राब्लम्स फाइनाइशिल प्राब्लम्स या वैसे कई वरिके दिखता अंदियाने तो चंगे गुणानू ही रहत किया गया है जेड़ियां के आज थे टाइम दे विच भी सटेली बढ़ियां ही जरूरी ने बड़ाई सोने तरीके ना और तो ही जेड़ी है इस दी उसारी शुरू हो गई सी जिसनों एक परतक रूप जेड़ा है और गुरु को बिंसिंग महराज ने दिता और चंगे गोन करेक्टर नो लेके जीवन नो लेके चंगा बोलना चंगा खाना चंगा पैनना इस तरीके दिया चीजा गुरु सहब ने सान अपना बड़ा प्रेशिस टाइम तुसी अपना कड्डिया और सम्वार्दे विचार जेड़े है तुसी शामिल उन्दे हो बड़ा वदिया लगदा और अपने पॉइंट थी तुसी शेर कर दे हो So once again, thank you everyone and now I would like to request you Amarjit Singh Ji तुसी जेड़ा है अपने विचार जेड़े है दो चार मिंट ते लिए समू संक्ता देना आल जरूर संझे करो जी Amarjit Ji Vaheguru Ji का काल सा, Vaheguru Ji की पाते जी Vaheguru Ji की पाते जी To yourself, to Gyanijis and all the Gyanawans who are listening to the program, I think it's a fantastic Sorry, I can relate it better, otherwise I am anparana, so please forgive me No worries, we are comfortable in English No worries It's such an interesting talk and I like the part where Gyaniji mentioned that it's very important about the character When Kalsa Mero Roop, right? And all the while I was thinking that Kalsa Mero Roop is an external external But like Gyaniji mentioned, the importance of character I think it's so nice, it's so important And it's true practice I think we all have to give an opportunity to everybody to put it into practice And putting it into practice takes a lot of time So I think it was a very interesting lecture And it's good that we can, it's great that you guys organize these events every now and then That we can understand more about Guru Saab's message I have a question, I was wondering like, you know, Gyaniji has mentioned that it started from Guru Nanak Kalsa started from Guru Nanak and to Guru, through Guru Gobind Singh Ji But then I was wondering, there was the word Kalsa also mentioned by the Pagats as well So Kalsa started also by the Pagat Pagat Kabir Ji Yeah, Pagat Kabir Ji Yeah So can we explain further I mean, Kalsa was mentioned then But that Kalsa is meaning something else, right? It's more to compassion No, Pagat Kabir Ji So Kalsa means pure So Pagat Kabir Ji Used this term in his Bani Yeah, it means pure tea So I just talk about the word Kalsa Because it is already mentioned In the Bani of Guru Granth Sahib Ji Before Guru Gobind Singh Ji And Pagat Kabir Ji says Those persons have become Kalsa Who are imbued with the love of God So that are Kalsa Right Yeah, so Yeah, here could be Savji talking about God's love Who is imbued with the love of God He or she is Kalsa Okay, thank you very much It's a very interesting talk Very appreciate it Thank you very much Thank you very much For contributing in today's talk Amar Ji Ji Bilkul Khalsa Jada Hai A Jada Si Bé, Oda Eksaroop Jada Si Oda Eksarup Jada Si Oda Eksarup Jada Si Oda Eksarup Jada Si Maharaj Ne Bhi Sadi Li Tiyar Karna Shuru Kiita Jinnillion Road Final Touch Guruk Gobind Singh Maharaj Ne Dittta And Oda Zikar Bilkul Pagat Kabir Ji Ne Bhi Kita Hai Or Shabat Bhi Guruk Ransar Maha Raja Tavich Dursa Ji Thank you very much And Sai Sari Sanghadda Now I would like to request You are in charge प्रेजिदेंट हर्दीब कॉर्गेल जी तुसी प्लीस चेड़ा अपने अपनों अन्म्यूट कर लो जे तुसी भी चेड़ा है जरूर अपने विश्चार चेड़े और शेयर करो जी जी न्युट शेड़र सेंटर सेंटर सी गुद्वारा बाह बलूर मुच है संगयदको classy सेंटर सेंटर के सबस्ट dips बॉडबा वहरा बाह बंदो सिंग जी अते ग्यानी गुर्जिंदर सिंग जी दा इस तो भी बहुत कुछ सिख्या अज मैं भी बहुत नोट्स बनाया जो ग्यानी जी ने दखिया के खासा हंदा प्यों शुद्ध होना मानतों खोट कड़ना फिर गाहन विसाखी मेला थी खासा सजन दे अलग कॉंसेप्स ह गाहन एवी सिख्या के गुरु जी गुरु नानक देजीतों लेके गुरु गुबिन सिंह तक एमिशन कॉंप्रीट होया तक हासा साज्या गया और ग्यानी जी ने सानु पंझ प्यार जे ते पंझ कारां बारे दश्या ते पंझ प्यार जो गोन हन ओवी हन ते सानू भी सब बित्तीत करना चाहे दा रहनी बैनी गुर्मत दी रहनी होनी चाहे दी है ते हुर ग्यानी जी ने सब दस्यासी किर्ती, सेवक, सच, अचार ठीक होना चाहे दा ते ए सब कुछ जे अपनी जिंदगी विच अपना सक दिया ता बुथी बद्या हो गगा अखेर विच सदे सिक सेंटर दी दे सिखी परचार, सत्विंदर सिंग जी बहुत बहुत अन्वाट का देया है जिनना ने ए सारा प्रोग्रेम मेनत ना त्यार किता अथे अज इपूरा होया वाहिगुरुजी का खालसा, वाहिगुरुजी की फटे वाहिगुरुजी का खालसा, वाहिगुरुजी की फटे जी, thank you very much for your kind words and for your feedback and complimenting in today's talk. बहुत बहुत शुक्रिया हरदीबकौर जी, नालिक संगत मेंबर जीदा भी एक suggestion भी आया है, बिल्कुल जी, और ना लिखया भी जीदा सिख है, वही खालसादे रूप दिविच पहुंच आन्दा है, जीदा के सानुपता लगदा और फील उन्दा है, बिल्कुल सिख तो गुरुद्वारा होए सोजी पायर से, बिल्कुल ऐसी गुरुद्वारा साहब आन दे हाँ, कथा विचारां सुन दे हाँ, लेक्चर सुन दे हाँ, समवाद अटेंड कर दे हाँ, ताके हर एक सिख जेडा हो खालस हो सके, और खालस तो पावे प्योर हार एक मनुक जेडा भ व्यूवी शेर किते ने तुसी और जेड़ा है, सदे सारे जेड़ा समवादनु शुरूत लेके लास तक बड़े ही प्यार स्थिकार नल सुनिया है, नौ अम गिविग ऑप्शिए नुच्छा थे बख्षी फटे लिसांच पाये जी, सारे आनु जेड़ा है सांच पान तो पहला एक वरी फेर, खाल साजना दिवस्तियां, लख लक वदाया होनची, वाहिगर जी का खाल सा, वाहिगर जी की फटे जी. Thank you, Masa Ji. ये लुप बभाई जिए क्यों सिर्क्षम Hackा जिर विल फिर भी जए खियो जी जिए बड़ Bудь में आजयु're सॉंकि इसक्टर्टे जीए जिए को